तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है। चलिए इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मनोविज्ञान ऑनर्स यानी कि psychology honours BA semester 4 का core paper 9 19-22 के सेशन में पूछा गया पेपर है। फुल मार्क्स आप सभी को मालूम है 60 होते हैं और समय 3 घंटे दिए जाते हैं। क्वालिफाई करने के लिए कितना लाना होता है, तो इस पेपर में लाना होगा आपको 24 नंबर, ठीक है, क्वालिफाइंग मार्क्स होता है। आगे देखते हैं तो बोला गया है पेपर में अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग आपको मार्क्स हो सकते हैं। किसी में मतलब जो होता है कहीं पे 8 मार्क्स का होता है, कहीं पे 15 मार्क्स का होता है। तो यहाँ पे बोला गया है कि किन्हीं 4 प्रश्नों के उत्तर दें जिसमें से प्रश्न संख्या 1 अनिवार्य है। प्रत्येक क्वेश्चन आपका 15 मार्क्स का है और 4 बनाएंगे तो 15 चौका 60 हो ही जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 ऑब्जेक्टिव है। इसमें पूछा गया है कि स्पीयरमैन के कोटि अंतर सहसंबंध का प्रतीक क्या है, वो बताना है। Symbol for Spearman's rank difference correlation is. तो देखिए उसने क्या नाम दिया था, डी, रो, आर या एन, ठीक है। आगे देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर 2 है। इसमें पूछा गया है कि रेखीय सहसंबंध के कितने प्रकार होते हैं। How many types of linear correlation. 4 प्रकार होते हैं, 5 प्रकार होते हैं, 6 प्रकार होते हैं या फिर 3 प्रकार होते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं तो इसमें पूछा गया है कि पूर्णतः धनात्मक सहसंबंध का प्रसार कैसा होता है, वो बताना है। Range of perfect positive correlation is. तो देखिए 4 ऑप्शन में है, जो आपको सही लगे उसको टिक लगाना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो इसमें पूछा गया है कि सामान्य वक्र का दूसरा नाम क्या होता है। Other name of the normal probability curve is. तो देखिए 4 नाम है। पहला है गॉसियन वक्र, दूसरा है तुंग कुकुदता, या गजब नाम है, मध्य कुकुदता, और डी नंबर है नन ऑफ these. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। तो इसमें पूछा गया है मानक विचलन के परिकलन का सूत्र क्या है, वो बताना है। Formula short method for calculating SD is, ठीक है। आगे देखते हैं तो ऑप्शन नंबर 1, 2, 3, 4 अंडर रूट वाला क्या होगा मुझे नहीं मालूम, आप लोग खुद फाइंड आउट कीजिए, ठीक है। मैं साइकोलॉजी का स्टूडेंट नहीं हूँ तो साइकोलॉजी के बारे में एक तरह से मेरा नॉलेज शून्य है। क्वेश्चन नंबर 6 है, इसमें पूछा गया है कि मध्यमान के ऊपर +1, इसको क्या पढ़ते हैं आप लोग पढ़ लीजिए, तथा नीचे -1 के बीच कितने प्रतिशत केसेस होंगे। 75% केसेस होंगे, 85%, 68.26% या 78.25%। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। तो 7। तो इसमें पूछा गया है कि प्रोडक्ट्स मोमेंट सहसंबंध परिकलन सूत्र का परिकलन करने का सूत्र क्या होता है, उस सूत्र को फॉर्मूला को लिखना है। Formula for calculating product moment correlation is. तो मुझे तो इंग्लिश को ही पढ़ने में ज़्यादा अच्छा लगता है यार, क्योंकि साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है ना जो बिना इंग्लिश किए आप एक हद तक पढ़ाई कर सकते हैं। आगे अगर पढ़ना है ना दोस्त साइकोलॉजी में, अगर आप एमए करना चाहते हैं या पीएचडी करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको इंग्लिश जानना बहुत ज़रूरी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हिंदी में इसकी पढ़ाई में उतनी मज़ेदार या दमदार नहीं है जितनी कि इंग्लिश में होती है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। तो इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सामान्य संभाव्यता वक्र के संबंध में सही है। ऑप्शन 1 है घंटाकार चित्र, बेल शेप्ड। ऑप्शन 2 है द्विपत्ति सिंडोलपन, ऑप्शन 3 है अनंत स्पर्शी और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। तो इसमें पूछा गया है कि काई वक्र परिकलन करने का सूत्र क्या होता है, वो बताना है। Formula for computing chi square is, ठीक है। तो देखिए F0 minus F E square, F E का होल स्क्वायर बाय FE, यह क्या होता है देख लेना है, अपने अनुसार टिक करना है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। तो इसमें पूछा गया है कि कोटि अंतर सहसंबंध परिकलन करने का सूत्र क्या होता है, formula for calculating rank difference correlation is. तो देखिए 4 ऑप्शन में है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। टोटल 15 आपके ऑब्जेक्टिव है। तो क्वेश्चन नंबर 11 में है कि टी अनुपात परिकलन करने का सूत्र क्या होता है, formula for calculating T test is. तो देखिए 4 ऑप्शन में है, क्या होगा वो आपको लिखना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो इसमें पूछा गया है कि टी अनुपात में DF ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, वो बताना है, ठीक है। Correct formula for calculating DF in T test is. Question number 13। तो ज़्यादातर तो फॉर्मूला ही पूछा गया है कि क्या फॉर्मूला होगा किसका। जेड प्राप्तांक की गणना करने का सूत्र क्या होता है, formula for calculating Z score is. तो जहाँ तक मुझे लगता है यह पेपर आपका टफ रहने वाला है, क्योंकि जहाँ पे मैथ घुस गया पेपर थोड़ा सा टफ बन जाता है, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं तो 14 नंबर में पूछा गया है कि इनमें से कौन प्राचलिक सांख्यिकी की विशेषता नहीं है। Which one is not characteristics for parametric statistics, ठीक है। तो देखिए पहला है प्रसामान्य वितरण, दूसरा है वितरण मुक्त, तीसरा है प्रतिदर्शों की सुंदरता और चौथा है अंकगणितीय प्रचलन।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15। तो इसमें पूछा गया है कि किसका संबंध प्रोडक्ट मोमेंट सहसंबंध से है। तो who is related product moment correlation. पहला है पियर्सन, ऑप्शन 2 है गैरेट, ऑप्शन सी है आपका पियरमैन और ऑप्शन डी है कॉलमैन। ये हो गए 15 ऑब्जेक्टिव। अब आते हैं सभी सब्जेक्टिव और ये सभी 15 मार्क्स के हैं, तो इसका आंसर आप लोग कीजिएगा लगभग 400 से 500 शब्दों के बीच में, ठीक है, बिटवीन 400 टू 500 वर्ड्स के बीच में करना है। देखते हैं पहला क्वेश्चन है इसमें लॉन्ग आंसर टाइप में, प्रसामान्य संभाव्य वक्र से क्या समझते हैं, इसके स्वरूप की विवेचना करें। देखिए दोस्तों जितने भी क्वेश्चन है सभी बेबी आए हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर question paper बार बार रिपीट होते हैं, तो आप प्रत्येक क्वेश्चन पे 8 लाइन 10 लाइन करके घर से करके जाएं ताकि एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाए, ठीक है। इंग्लिश में है कि what do you mean by normal probability curve, discuss its nature. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। तो इसमें पूछा गया है कि संगत उदाहरणों के साथ सहसंबंध के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या करें। Discuss the different types of correlation with suitable example. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो इसमें पूछा गया है कि काई वर्ग से क्या समझते हैं, इसका प्रयोग बताएं। What do you mean by chi chart, discuss its use. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। यार इतना गाड़ी चलता है ना कि क्या बताऊं सच में दोस्त, अगर आपका पर्सनल रूम नहीं रहता है ना और यूट्यूब तो क्या यूट्यूब क्या किसी भी क्षेत्र में अगर आपका पर्सनल घर नहीं रहता है ना तो बहुत दिक्कत होगा लाइफ में, जैसे कि मेरे साथ होता है। पियर्सन विधि का प्रयोग करते हुए निम्नांकित दो समूहों के आंकड़ों के बीच सहसंबंध का परिकलन करें। 13 छात्रों के द्वारा संगति एवं संगीत है, ठीक है, 13 छात्रों के द्वारा संगीत एवं गणित में प्राप्त अंक निम्नलिखित इस प्रकार यहाँ पे दिया गया है। म्यूजिक का देखिए, उसके बाद है मैथ का, और आपको फाइंड आउट करना है सहसंबंध, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। तो इसमें पूछा गया है, ये भी मैथ का क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंकड़ों से काई वर्ग का परिकलन करें। Calculate chi square of the following data. तो डाटा दिया गया है, एक तरफ मेल एक तरफ फीमेल, लिटरेट एक तरफ दिया गया है लिटरेट और दूसरा तरफ दिया गया है इलिटरेट, यानी कि शिक्षित अशिक्षित, और टोटल 70, ठीक है। फीमेल में 60 है टोटल मेंबर, और फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। तो इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित प्राप्तांकों की गणना कर टी अनुपात निकालें। Calculate T of the following scores, X का दिया गया है और वाई का दिया गया है, आपको फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर 8 अंतिम क्वेश्चन है इस पेपर का। इसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। पहला है परिकल्पना परीक्षण, दूसरा है काई वर्ग, तीसरा है पियर्सन कोटि अंतर सहसंबंध। आपको केवल दो पर ही लिखना है, यहाँ पे 4 ऑप्शन में दिए गए हैं। और चौथा है असंबंधित मध्यमान।
तो ये था आपका core paper 9। दोस्तों यहाँ पे आपको सभी प्रकार के question paper अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। एंड एक डाउट होता है कि भाई किस यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन है। देखिए दोस्त, अगर आपका सब्जेक्ट यही है, सेमेस्टर यही है, तो डेफिनेटली आपका पेपर इसी टाइप का आएगा, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हो। हाँ, एक चीज़ हम लोग बोल सकते हैं कि CBCS pattern पे आधारित है यह। CBCS, इसका फुल फॉर्म होता है क्रेडिट बेस्ड चॉइस सिस्टम, ठीक है। इसके अंतर्गत ऑल यूनिवर्सिटी मतलब ऑल इंडियन यूनिवर्सिटी का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम होता है, थोड़ा बहुत अलग होता है, उसमें आपका स्टेट का इंटरफेयर होता है 10%। तो बहुत सारे सब्जेक्ट में जनरली आपका हिस्ट्री में 10% रहेगा, मतलब काम दे देगा ऑल ओवर इंडिया में, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, BBMKU से हो, BBU से हो, या NPU से हो, SKMU से हो, रांची यूनिवर्सिटी से हो, Bihar university, Lucknow university, all over university. Thank you दोस्त, बहुत गाड़ी चल रहा है जिसका आपको भी डिस्टर्ब हो रहा होगा। एंड इसका PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। Bye and all the best, अच्छे से एग्जाम दें।